हेलो स्टूडेंट्स, पैराबोला से हमारे पास ये एक क्वेश्चन है। If x one y one, x two y two and x three y three are the feet of the three normals drawn from a point to the parabola y square equal to 4ax, then x2 minus x3 over y1 plus, uh, x3 minus x1 over y2 plus x1 minus x2 over y3 equal to। इन सबको सॉल्व करके हमें चेक करना है कि इसमें से कौन सा आंसर मैच करेगा। क्वेश्चन का मतलब समझें, ये हमारे पास पैराबोला है जो कि क्वेश्चन में बोला गया है। इसमें कहा है कि हमारे पास एक कोई पॉइंट है पैराबोला में, ठीक है, जरूरी नहीं कि इस लाइन पे हो, कहीं पर भी हो सकता है। यहां से आपने तीन normals ड्रॉ किए। लेट मी सपोज कि हमने ये जो normals ड्रॉ किए हैं ये इस टाइप से हमने तीन normals ड्रॉ किए, ठीक हो गया। तो हमें एक पॉइंट ये मिला, सपोज कर लेते हैं ये ए है, दूसरा पॉइंट सपोज हमें ये मिला और तीसरा पॉइंट हमें ये मिला। तो ये तीन पॉइंट्स हैं यहां पर क्वेश्चन में इनके नाम दे रखे हैं, x one y one, B point दे रखा है एक्स टू वाई टू और सी पॉइंट दे रखा है एक्स थ्री वाई थ्री। तो जरा मैं इसको यहां पर लिख लेता हूं। ए हमारे पास है एक्स वन वाई वन और बी हमारे पास है एक्स टू वाई टू और सी है हमारे पास एक्स थ्री वाई थ्री। हमें पता है कि पैराबोला में किसी पॉइंट के जो कोऑर्डिनेट्स होते हैं उनको हम लिखते हैं एटी स्क्वायर टू एटी, ठीक है। तो अगर मुझे इस पॉइंट पर टेंजेंट के लिए, मतलब अगर ये पॉइंट्स तो आपके टी पैरामीटर के फॉर्म में हो गए ना, अगर मुझे इन पॉइंट्स को स्लोप फॉर्म में अगर कन्वर्ट करना है तो क्या करेंगे, ये जो टी है ना इसको बदलकर हम लिख लेंगे माइनस एम। तो हमारे पास ये जो कोऑर्डिनेट हो जाएगा ये हो जाएगा ए एम स्क्वायर और ये हो जाएगा माइनस टू ए एम। ये क्यों किया अभी समझाऊंगा। तो इस हिसाब से हमारे पास जो ए है, बी है और जो सी है, ये तीनों कोऑर्डिनेट्स को मुझे इस फॉर्म पे लिखना चाहिए। तो ए जो कोऑर्डिनेट हो गया, यहां पर एक्स वन वाई वन था, अब मैं लिखूंगा A M one square comma minus two A M one. ऐसे ही बी को लिखूंगा A M two square minus two A M two. C को लिखूंगा A M three square comma minus two A M two. अब समझते हैं, ये जो तीन पॉइंट्स हमने यहां पर ले रखे हैं, ये तीनों के तीनों जो पॉइंट्स हैं वो नॉर्मल के पॉइंट्स हैं, नॉर्मल के फीट हैं, है ना, यहां पर लिखा हुआ है। तो जब इन पॉइंट्स हुए, जनरल पॉइंट्स हो गए जो कि टी पैरामीटर के रिलेटेड है, रिलेशन में है। तो अगर टी से हमें स्लोप फॉर्म में अगर इसको कन्वर्ट करना है फॉर नॉर्मल, ध्यान रखें फॉर नॉर्मल, तो टी को आप किससे रिप्लेस करेंगे, माइनस एम से। और अगर आपको ये जो पॉइंट्स हैं, ठीक है, अगर मान लो ये पॉइंट्स आपके टेंजेंट के लिए होता, मान लो इस पॉइंट पर हमें, हमारे पास कोई टेंजेंट दिया होता और पहले ये इस फॉर्म में है, फिर मुझे स्लोप फॉर्म में कन्वर्ट करना पड़ता फॉर टेंजेंट इसी पॉइंट के लिए, तो मैं टी को रिप्लेस कर लेता वन ओवर एम से। ये चीजें आप ध्यान में रखें। टी को वन ओवर एम की फॉर्म में तब कन्वर्ट करेंगे जब इस पॉइंट पे हम टेंजेंट की बात कर रहे हैं, और टी को माइनस एम से हम रिप्लेस तब करेंगे जब हम नॉर्मल की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो इस तरीके से हमारे पास ये कोऑर्डिनेट्स आ गए। तो हमारे पास किसी पॉइंट पे जो नॉर्मल हम ड्रॉ करते हैं उसकी इक्वेशन हमारे पास क्या होती है, उसकी इक्वेशन हमारे पास दो फॉर्म पे होती है। अगर मैं अभी जो मैंने आपको समझाया था y equal to x t, two A t plus A t cube, ये टी पैरामीटर के फॉर्म में होती है नॉर्मल की इक्वेशन। तो अगर मैं टी को माइनस एम से रिप्लेस करूं तो स्लोप फॉर्म में मुझे ये इक्वेशन मिल जाएगी, जो कि हो जाएगा y equal to y minus x equal to minus two A m minus A m cube. इन दोनों को अगर मैं यहां पर शिफ्ट करूं तो मुझे मिलता है a m cube plus two A m minus m x plus y equal to zero. इसको सिंप्लीफाइड फॉर्म में हम लिख लेते हैं plus two A minus x m plus y equal to zero. इतना तामझाम करने की जरूरत हमें क्यों पड़ी वो अभी आपको समझ में आएगा, ठीक है, हम उस पर भी आएंगे। अब हमें, हमारे पास यहां पर जो ये इक्वेशन दिख रही है क्यूबिक फॉर्म में है, इसका मतलब है कि यहां से m की हमारे पास तीन वैल्यूज निकलेंगी। M क्या है, slope, slope of the normals. यहां पर कितने normals हमने ड्रॉ किए हैं, तीन normals ड्रॉ किए हैं, तो उन तीनों के स्लोप्स हमें यहां से मिल जाएंगे। तो सॉल्व करना हमारे लिए बहुत कठिन काम होगा। तो हम सम ऑफ द अगर रूट्स निकालें, इसके कितने रूट्स होंगे, तीन होंगे, एक m1 होगा, एक m2 होगा, एक m3 होगा। तो अगर मैं सम ऑफ द रूट्स का फॉर्मूला यहां पर डालूं तो ये हमारे पास क्या आ जाएगा, जरा देखें, ये हमारे पास आ जाएगा m1 plus m2 plus m3 equal to किसके बराबर होगा, फॉर्मूला होता है हमारे पास minus Coefficient of m square over coefficient of m cube. अब एम स्क्वायर तो यहाँ पर कहीं है नहीं तो उसका कोफिशिएंट ज़ीरो, इसका मतलब है इन तीनों स्लोप्स का जो सम है वो किसके बराबर आ गया, ज़ीरो के बराबर आ गया। तो इसका मतलब मुझे m1 one plus m two plus m three की वैल्यू कितनी मिल चुकी है, ज़ीरो मिल चुकी है। तो यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। अब हम आते हैं हमारे क्वेश्चन पे। क्वेश्चन में क्या करना था, इतना तामझाम हमने इसलिए किया क्योंकि क्वेश्चन में स्टार्टिंग में ये तीन normals के बारे में बोल दिया। तो जैसे ही आपको ये तीन normals के बारे में बोल दिया, आपके पास ये कंडीशन पहले से याद अगर होती तो अच्छी बात है, नहीं तो फिर मुझे इतना सब कुछ करके दिखाने की जरूरत पड़ी यहाँ पर। अब क्वेश्चन में कहा है कि x2 two minus x three over y one, x three minus x one over y two और x one minus x two over y three. यहाँ पर x one, x three, y one इन सब की वैल्यूज हम रखते हैं और देखते हैं हमारा आंसर क्या आ रहा है। सबसे पहले है x two minus x three over y one, तो x two minus x three over y one, x two minus x three over y one plus x three minus x one over y two plus x one minus x two over y three equal to, solve करते हैं। एक्स टू की वैल्यू देखें, एक्स टू हमने किसके बराबर रखा है, एक एम टू स्क्वायर, तो इसकी जगह आ जाएगा ए एम टू स्क्वायर, इसकी जगह आ जाएगा ए एम थ्री स्क्वायर, और वाई वन की जगह आएगा, देखें वाई वन क्या है, minus two A M one, ऐसे रख लेते हैं ना, minus two A M one, ऐसे ही सबके साथ कर लेते हैं। एक्स थ्री है आपका ए एम थ्री स्क्वायर और एक्स वन है आपका ए एम वन स्क्वायर और नीचे minus two A M two. यही इसके लिए भी कर लिया, हम जल्दी जल्दी बोलूंगा मैं यहाँ से क्योंकि वैल्यूज पुट करनी है। एक्स वन हो गया आपके पास ए एम वन स्क्वायर और एक्स टू हो गया ए एम टू स्क्वायर और नीचे क्या है आपका minus two A M three. ये ए कैंसिल हो गया यहाँ से, ये कैंसिल, वैसे इतना कम करने की जरूरत ही थी। One over minus two, one over minus two, one over minus two common निकाल लेते हैं, ठीक है। तो अंदर हमारे पास बचा M two square minus M three square over M one था ना। अगर मैं यहाँ से एम वन की वैल्यू निकालूं तो मुझे मिलेगा minus M two minus M three, तो मैं यहाँ लिख लेता हूँ minus M two plus M three, ये समझ में आ गया होगा आपको। प्लस यहाँ पर भी यही करेंगे, M three square minus M one square, अब माइनस तो कॉमन निकाल चुके हैं, तो एम टू की वैल्यू अगर मैं यहाँ से निकालूं तो ये हो जाएगा माइनस, क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा M three plus M one. इसी तरीके से यहाँ भी M one square minus M two square minus M three है ना, माइनस तो कॉमन निकाल चुके हैं, तो एम थ्री की वैल्यू यहाँ से निकालेंगे तो ये हो जाएगा minus M one minus plus m two, ये समझ में आ गया होगा। ये माइनस को मैं फिर से कॉमन निकालूं तो ये कैंसिल हो जाएगा इससे। अब यहां देखो क्या बचा आपके पास, a square minus b square का अगर फॉर्मूला रखूं तो मुझे मिलेगा m two minus m three, m two plus m three. तो m two plus m three तो कैंसिल हो गया, तो बचा क्या m two minus m three, one by two तो बाहर है ही। यहां से क्या बचा m three minus m one, यहां से क्या बचा m one minus m two. अब इन सबको सॉल्व करके देखो कितना आ रहा है, ये आ रहा है आपका आंसर जीरो। जीरो को वन बाई टू से मल्टीप्लाई किया तो ये जीरो आ गया। अब आंसर को अगर मैच करें तो आप ये देखें हमारे पास ये जो आंसर है डी, ये आंसर इस हमारे आंसर से मैच कर रहा है। तो इस तरीके से बच्चों हमने इस क्वेश्चन को यहाँ पर कंप्लीटली सॉल्व कर लिया है। वीडियो आपको समझ में आई हो, क्वेश्चन सोल्यूशन समझ में आया तो वीडियो को लाइक जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करें। Thank you so much.